हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं सीमा और आपको स्वागत है मेरे चैनल में। आज मैं लेके आई हूं और एक न्यू रेसिपी फ्रेंड्स, बहुत ही टेस्टी वाला और हेल्दी वाला रेसिपी फ्रेंड्स, बहुत ही जल्दी बन जाता है, खाने में सच में बहुत ही टेस्टी होता है, सबको पसंद आएगी, पूरा झटपट बन जाता है ये रेसिपी। ये ना कद्दू फूल का एक ना रेसिपी बनाएंगे फ्रेंड्स। तो देखिए, देखने में जैसे है खाने में ऐसे ही टेस्टी होता है, ऊपर ना क्रिस्पी रहता है फ्रेंड्स और अंदर मुलायम रहता है, बहुत ही स्वादिष्ट होता है, देखने में भी बहुत ही सुंदर लगता है और खाने में तो और भी स्वादिष्ट है फ्रेंड्स। मेरा रेसिपी आप लोगों को अच्छा लगे तो please like, comment and subscribe करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। वीडियो को फुल वॉच करिए फ्रेंड्स। तो चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। तो ये देखिए, मैंने कद्दू फूल लिया है फ्रेंड्स। तो ये जो कद्दू का फूल है तो इस तरीका से होता है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने इतना सारा लिया है, मतलब एक थाली लिया है देखिए। तो इसमें ना आ, क्या करेंगे, उसको ना अच्छा से पहले उसका जो डंठल होता है ना फूल को, उसको हटाएंगे। तो मैंने ना सारा डंठल को हटा के पहले से ही रखा था। तो ये तीन फूल मैंने दिखाने के लिए रखा है। तो इस तरीके से साफ करेंगे। तो ये देखिए पूरा एकदम क्लीन है। तो इसको ना पहले इस जो ये फूल का जो डंठल होता है ना, ग्रीन वाला पार्ट, ऐसे बस इस तरीके से तोड़ेंगे तो आराम से ये खुल जाएगी। और अंदर भी देखेंगे कीड़ा वीड़ा तो नहीं है, चेक करेंगे इस तरीका से। तो पूरा फूल ये पूरा फ्रेश आया है, गार्डन का है खुद का। तो ये देखिए मैंने सारा को ना आ, क्लीन कर दिया और अभी ना वॉश करेंगे फ्रेंड्स। तो चलिए एक ना बैटर तैयार करेंगे। तो ये देखिए चावल का बैटर है फ्रेंड्स। तो तो इसमें मिलाएंगे हल्दी पाउडर और मिर्ची पाउडर, थोड़ा सा मिलाएंगे नमक। तो सेम प्रोसेस फ्रेंड्स, मैंने एक वीडियो जो करेला पत्ता का बड़ा बा करेला पत्ता का जो क्रिस्पी वाला रेसिपी जो डाली थी ना, उसी में वही वाला बैटर डाला था। तो सेम प्रोसेस से फिर भी मैं आपको चलिए दिखाऊंगी।
तो ये देखिए
मैंने पहले से ही चावल को भिगा दिया था। उसके बाद ना ये देखिए एक मिक्सी जार में डालेंगे और ये ना औरवा चावल है और इसमें जाएगी दो मिर्ची। देखिए ग्रीन वाला मैंने मिर्ची लिया है बा हरा वाला मिर्ची, आप ना सूखा मिर्ची भी इसमें डाल सकते हो, थोड़ा सा प्याज भी डाल सकते हो फ्रेंड्स और अदरक भी डाल सकते हो। तो ये देखिए लहसुन मैंने कुछ डाला है और थोड़ा सा इसमें डालेंगे जीरा, व एक चम्मच मैंने जीरा डाला है और पानी थोड़ा सा मिलाएंगे फ्रेंड्स। उसके बाद ना स्मूथ बैटर बना के तैयार करेंगे। सेम प्रोसेस पहले जो मैंने एक वीडियो अपलोड किया था वही वाला बैटर देखिए, उसी दिन ही मैंने रेसिपी बनाई थी, तो आज मैंने अपलोड कर रही हूँ। तो देखिए इस तरीक़ा से हमारा बैटर तैयार होता है फ्रेंड्स। तो ये देखिए मैंने बैटर तैयार कर दिया है और आ, तो ये देखिए फिर उसके बाद ना फूल को अच्छा से वॉश करेंगे पानी में और वॉश करने के बाद ना इस तरीका से ना देखिए लगा देंगे, बैटर को चारों तरफ लगा देंगे। और चलिए गैस का तरफ, तो देखिए तवा भी गरम हो चुका है अच्छा से तो इसमें डालेंगे ऑयल। अपना सरसों व रिफाइंड कोई सा भी ऑयल यूज कर सकते हो। तो देखिए मैंने रिफाइंड ऑयल लिया है और ऑयल जैसे गर्म हो जाएगी ना, इसमें डालेंगे व फ्राई करेंगे जो हमारा कद्दू फूल का बड़ा आप बोल सकते हो। हमारा लैंग्वेज में कद्दू फूल का पिठो बोला जाता है। तो देखिए मैंने इस तरीका से डाल दिया है फ्रेंड्स। और गैस का फ्लेम ना लो टू मीडियम रखेंगे। तो बस दो मैंने फूल डाला है और बहुत ही कम समय में ये फ्राई हो जाता है। एक तरफ जैसे गोल्डन हो जाएगी तो दूसरा तरफ पलट देंगे और क्रिस्पी हो जाता है। आ, बहुत ही क्रिस्पी ऊपर होता है फ्रेंड्स और अंदर तो बहुत मुलायम होता है। खाने में सच में बहुत ही टेस्टी होता है और ये ना बहुत ही हेल्दी भी है रेसिपी। एक बार ट्राई करिए फ्रेंड्स। तो ये देखिए एकदम क्रिस्पी हो चुका है और ये देखिए एक प्लेट में ना ट्रांसफ़र कर देंगे और सेम प्रोसेस से ना जितना भी कद्दू का फूल है ऐसे ही बैटर लगा के फ्राई करेंगे। बहुत ही आसान रेसिपी फ्रेंड्स, ट्राई करिए आप लोगों भी, आप लोगों को बहुत ही पसंद आएगी। तो देखिए सेम प्रोसेस से सारा मैंने फूल को फ्राई करके तैयार कर दिया। तो चलिए सर्व करते हैं।
तो ये ले जाइए फ्रेंड्स हमारा टेस्टी टेस्टी कद्दू का फूल बड़ा बन के व कद्दू का फूल पिठाऊ बन के तैयार हो चुका है। देखिए कितना इजी, आप ना ऐसे भी स्नैक्स का रूप में भी खा सकते हो, बहुत ही पसंद आएगी आप लोगों को। तो मेरा रेसिपी आप लोगों को कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा फ्रेंड्स, और वीडियो को ना फुल वॉच करिएगा फ्रेंड्स। बहुत ही टेस्टी रेसिपी, ट्राई करिए एक बार। और ये देखिए हमारा साइड में बहुत ये बनता है और बहुत ही पसंद करते हैं, सब लोग खाते हैं फ्रेंड्स। चावल का साथ ज़्यादा अच्छा लगता है, आप ना ऐसे भी एंजॉय कर सकते हैं गर्मा गर्म, है ना बहुत ही इजी। तो कैसा लगा मेरा रेसिपी तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा फ्रेंड्स। आप लोगों वीडियो को ना फुल वॉच करिए, बिल्कुल भी स्किप नहीं करना फ्रेंड्स। और बच्चा भी खुश होकर खाएंगे, सच में बहुत ही पसंद आता है। और ख़ास करके तो मेरा बच्चा बहुत पसंद करते हैं ये वाला। तो मैं ऐसे बना के ना गर्मा गर्म दे देती हूँ और बच्चा खुश होकर खाते हैं, बहुत ही टेस्टी लगता है फ्रेंड्स। और हेल्दी है, जो कद्दू का फूल तो बहुत ही हेल्दी होता है। तो ट्राई करिए एक बार फ्रेंड्स। तो आज के लिए टाटा फ्रेंड्स, बाय बाय, जय जगन्नाथ, टेक केयर फ्रेंड्स।